हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका Physics with Electronics PATHSHALA में। आज के इस वीडियो में हम लोग मैकेनिक्स के पेपर का आंसर की डिस्कस करेंगे जो 4 मई 2024 को DDU Gorakhpur University Gorakhpur में कंडक्ट हुआ है। ओके, तो जिन भी बच्चों का पेपर हो गया है वे अपना पेपर निकाल लें और आंसर को मैच करते हुए चलें। साथ साथ अभी जिन भी यूनिवर्सिटी में MCQ एग्जाम होने वाला है उन यूनिवर्सिटी के बच्चों से रिक्वेस्ट है कि वे इस वीडियो को अच्छे से देखें, इससे उनको पता चलेगा कि किस टॉपिक से क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं, किस तरीके के क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं। ओके, तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, कह रहा है कि if T be the tension at any point P of catenary, ठीक, कैटनरी के किसी पॉइंट पी पे टी अगर टेंशन है and T naught at the lowest point, और जो टी नाट है वो लोएस्ट पॉइंट पे टेंशन है, then तो कह रहा है कि इस टी और टी नाट में क्या रिलेशन होगा। ठीक, तो देखिए जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसका जो ऑप्शन नंबर ए होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, अब देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि ना central orbit at an apse D U by D theta equal to G क्या होता है, तो D U by D theta जो होता है वो क्या होता है, जीरो के बराबर होता है। ओके, अब देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि for catenary relation between Y and S is, कह रहा कैटनरी के लिए वाई और एस में क्या रिलेशन होता है, तो इसका जो सी नंबर ऑप्शन होगा ये क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक, अब देखिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन कह रहा कि for R is equal to zero and G equal to zero, ठीक, तो जब आर जीरो है जी जीरो है तो इसका मतलब जो बॉडी है वो क्या रहेगा, इक्विलिब्रियम में रहेगा, तो इक्विलिब्रियम में रहेगा तो इसका मतलब उसमें किसी तरीके का मोशन होने वाला नहीं है क्योंकि उस पर नेट फोर्स क्या है, जीरो है, तो इसका मतलब क्या होगा, neither translational nor rotational motion वाला ऑप्शन जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, अब देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि moment of inertia of spherical shell of radius A and mass M about diameter is, ठीक, डायमीटर के अबाउट क्या होगा, तो फाइव नंबर क्वेश्चन का जो डी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। क्लियर। अब देखिए सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि in elastic strings Hooke's law is, कह रहा कि इलास्टिक स्ट्रिंग्स में जो हुक्स लॉ होता है उसका वैल्यू क्या होता है, तो छठे नंबर क्वेश्चन का जो ए नंबर ऑप्शन होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, कह रहा कि a particle falls under gravity, ठीक, आगे लिखा हुआ है constant from rest in a medium whose resistance varies as the velocity, full stop, its equation of motion is given by, ठीक, तो जो सेवन नंबर क्वेश्चन है इसका जो ऑप्शन नंबर ए होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, अब देखिए एट्थ नंबर क्वेश्चन क्या करा, करा कि the combination of force and couple is called, ठीक, तो फोर्स और जो कपल होता है उसके कॉम्बिनेशन को हम लोग क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग रेंच कहते हैं। ठीक, क्लियर, तो सी नंबर ऑप्शन जो होगा वो क्या होगा आपका, करेक्ट होगा। नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, the plane in which all the null lines is The plane in which all the null lines lie is called, तो उसको क्या कहेंगे हम लोग, नल प्लेन कहेंगे। तो इसका मतलब ए नंबर ऑप्शन जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। टेन नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, कह रहा कि for central orbit, central orbit के लिए चार ये ऑप्शन दिया हुआ है और पूछ रहा है, ठीक। तो टेन नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, जो ऑप्शन नंबर बी होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, अब देखिए इलेवन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, इलेवन नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि for central orbit, central orbit के लिए चार ऑप्शन दिया है, इसमें से पूछ रहा है कौन सही होगा, तो जो सी नंबर ऑप्शन होगा वो क्या होगा आपका, करेक्ट होगा। ओके, अब चलिए ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि the equation of null plane at a given point F G H is given by, ठीक। तो जो ट्वेल्व नंबर है इसका जो ऑप्शन नंबर बी होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट होगा। क्लियर। अब देखिए थर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि the null point at a plane जिसका वैल्यू दिया गया है, ठीक, फॉर द सिस्टम, ठीक, नल पॉइंट दिया है, ठीक, प्लेन पे जिसका वैल्यू ये दिया गया है, और कह रहा कि for the system of force, system of force भी दिया गया है, इज गिवन बाई। तो थर्टी नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर ए होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, अब देखिए फोर्टी नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि Cartesian equation of the common catenary is, ठीक, तो इसका क्या हो जाएगा, जो फोर्टी नंबर क्वेश्चन है इसका जो ऑप्शन नंबर बी होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, अब देखिए फिफ्टी नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा कि for a common catenary the tension at any point is, करा कॉमन कैटेनरी में किसी पॉइंट पे जो टेंशन होगा वो क्या होगा, तो इसका जो बी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, अब देखिए सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि if A B be a string of length L then the virtual work done by tension T of the string is, ठीक। तो इसका देखिए क्या होगा, जो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है इसका जो ऑप्शन नंबर बी होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, सेवनटीन पे चलते हैं। सेवनटीन क्या कर रहा है, कह रहा कि four uniform rods are freely joined at their extremities and form a parallelogram ABCD which is suspended by joint A and is kept in shape by string AC, ठीक, देन, ठीक। तो देखिए इसका जो ऑप्शन नंबर सी होगा वो क्या होगा, इसका करेक्ट होगा, ठीक। जो इसका ऑप्शन नंबर सी होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। इसमें जो टेंशन होता है वो वेट के क्या होता है, आधा के बराबर होता है, ठीक। इसके साथ कुछ और टर्म आते हैं, जो एंगल होता है उसका कोसेक टर्म भी इसके साथ आता है, ठीक। लेकिन ऑप्शन देखने के अकॉर्डिंग सी नंबर ऑप्शन को जो है करेक्ट माना जा सकता है। ओके, अब देखिए अर्थ नंबर क्वेश्चन के एटीन नंबर क्वेश्चन क्या करा, करा कि for stable equilibrium, stable equilibrium के लिए पूछ रहा है कि कौन सा कंडीशन सेटिस्फाई करेगा, तो जो ए नंबर ऑप्शन होगा वो क्या होगा आपका, करेक्ट होगा। ओके, अब देखिए नाइनटीन नंबर क्वेश्चन क्या करा, करा कि uniform beam of thickness two B rest symmetrically on a perfect rough horizontal cylinder of radius A, the uniform sorry the equilibrium of the beam will be stable or unstable according as, ठीक। तो क्या हो जाएगा, जो 19 नंबर क्वेश्चन है इसका जो सी नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक। इसके अकॉर्डिंग स्टेबिलिटी और अनस्टेबिलिटी का क्या होगा पता चलेगा, ओके, ठीक। 20 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या करा, करा कि the system will be in equilibrium when, अभी देखिए वो पहला क्वेश्चन इस सॉरी चौथा क्वेश्चन जो था वो इसी के ऊपर था, ठीक। तो सिस्टम कब इक्विलिब्रियम में होगा, जब आर और जी दोनों क्या हो, जीरो के बराबर हो। तो 20 का क्या होगा, सी नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा, ओके। अब देखिए 21 क्या कर रहा है, कह रहा है कि the ratio of K by R is called, तो जो रेशियो होता है के बाई are का वो क्या कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है, पिच ऑफ द सिस्टम, ठीक। 22 देखिए क्या कर रहा है, कह रहा कि if the wrench reduces to single force then, तो उस टाइम क्या होता है, ये जो L X plus M Y plus N Z होता है इसका जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, जीरो के बराबर होता है, ओके। अब देखिए 23 नंबर क्वेश्चन कह रहा कि particle describe a curve R equal to A e raise to theta with constant angular velocity about its pole then the radial acceleration is, तो 23 का क्या हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर डी होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा, ओके। अब देखिए 24 क्या करा, करा कि from the Kepler's third law, करा कि केपलर थर्ड लॉ बता दीजिए, ठीक। तो ये क्या होगा, जो 24 है इसका डी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा, क्लियर, डी नंबर ऑप्शन जो होगा इसका वो करेक्ट होगा। 25 क्या करा है, करा कि moment of inertia of solid sphere about diameter, ठीक। तो इसका क्या हो जाएगा, जो डी नंबर ऑप्शन होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा, ओके। अब देखिए 26 क्या करा, करा कि consider the motion of particle falling under gravity in resisting medium, the velocity v when the downwards acceleration is zero is called, ठीक। तो इसको क्या कहते हैं हम लोग, इसको टर्मिनल वेलोसिटी कहते हैं। तो क्या हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए 27 नंबर क्वेश्चन करा कि particle falls under gravity in resisting medium, the equilibrium of motion is sorry the equation of motion is दिया गया है, करा कि let v be the terminal velocity then, ठीक। इस तरह के क्वेश्चन आपको कराया भी गया था। इसका देखिए क्या होगा, जो सी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक। अब देखिए 28 क्या करा है, करा कि transverse velocity is given by, तो 28 का क्या होगा, जो डी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट होगा, ओके। 29 करा कि a particle describes the equiangular spiral, जिसका इक्वेशन दिया गया है under a force F to the pole, the law of forces, ठीक। तो 29 नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर सी होगा ये क्या होगा, करेक्ट होगा, ओके। अब देखिए 30 नंबर क्वेश्चन करा कि for Kepler's third law of planetary motion क्या होना चाहिए, तो क्या होगा, जो डी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट होगा, क्लियर। अब देखिए 31 क्या कर रहा है, कह रहा कि a particle describe an ellipse under a force, जो क्या है म्यू अपान नीचे क्या है डिस्टेंस का स्क्वायर है, ठीक, towards a focus, if v is its velocity at distance r then its periodic time is, ठीक। तो इसका क्या हो जाएगा, जो 31 नंबर क्वेश्चन है इसका जो सी नंबर ऑप्शन होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा, ओके। अब देखिए 32 क्या कर रहा है, कह रहा कि particle is executing simple harmonic motion with Periodic time t, if displacement is half the amplitude the time required is, ठीक, तो ये क्या हो जाएगा आपका टी बाई फोर होगा। आसान क्वेश्चन है, ऐसा आप बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर के फिजिक्स में ही पढ़े होंगे। अब देखिए थर्टी थ्री क्या करा, करा कि in the case of plane lamina for X Y plane, ठीक, तो थर्टी थ्री का क्या हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर डी होगा वो क्या होगा आपका करेक्ट होगा। ओके, अब चलिए थर्टी फोर पे चलते हैं। थर्टी फोर करा कि angular acceleration is given by, करा कि एंगुलर एक्सेलेरेशन कैसे दिया जाएगा, तो सी नंबर ऑप्शन जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। थर्टी फाइव करा कि relation between angular and linear velocity are given by, ठीक, तो थर्टी फाइव का क्या होगा, जो ऑप्शन नंबर डी होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो क्या होगा आपका, relation between angular and linear velocity given, sorry ये क्या होगा इसका जो बी नंबर ऑप्शन है ये क्या होगा आपका करेक्ट होगा। Okay, B number option thirty five का जो होगा वो करेक्ट होगा। क्लियर। अब देखिए थर्टी सिक्स क्या करा, करा कि the radial acceleration is given by, करा कि रेडियल एक्सेलेरेशन कैसे दिया जाएगा, ठीक, तो इसका क्या होगा, जो सी नंबर ऑप्शन होगा वो क्या होगा आपका करेक्ट होगा। ओके, थर्टी सेवन देखिए क्या करा है, करा कि the radial and transverse velocity of a particle are proportional then its path is the curve, कैसा ये होगा, तो ये क्या होगा, इक्वी एंगुलर क्या हो जाएगा, स्पायरल हो जाएगा। ओके, तो डी नंबर ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा। थर्टी एट क्या करा, करा कि which of the following is not a correct matched, ठीक, तो इसका क्या हो जाएगा, जो थर्टी एट है इसका जो ऑप्शन नंबर सी होगा वो क्या होगा आपका करेक्ट होगा। ओके, थर्टी नाइन करा कि for simple harmonic motion, simple harmonic motion के लिए पूछा हुआ है, ठीक, तो इसका क्या हो जाएगा, जो डी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा आपका करेक्ट होगा। ठीक, अब चलिए फोर्टी नंबर क्वेश्चन चलते हैं। करा कि फॉर सिंपल हार्मोनिक मोशन ये दिया गया, पूछ रहा है फॉर सिंपल हार्मोनिक मोशन, ठीक, तो इसमें क्या हो जाएगा, जो फोर्टी वन है इसका जो फोर्टी जो है इसका जो ए नंबर ऑप्शन होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, अब देखिए फोर्टी वन क्या करा, करा कि particle performing simple harmonic motion then the time period of acceleration is, तो क्या हो जाएगा फोर्टी वन का जो डी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फोर्टी टू का रहा है differential equation of central orbit in polar form is, तो फोर्टी टू का सी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। फोर्टी थ्री क्या रहा है कि फॉर सेंट्रल ऑर्बिट, चार ऑप्शन दिया है इसमें से करेक्ट बताना है, तो फोर्टी थ्री का ए नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। फोर्टी फोर देखिए दिया है for R to the power n equal to A to the power n cos n theta, central force of the central orbit is, ठीक, तो फोर्टी फोर का बी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ओके, फोर्टी फाइव करा कि the pedal equation of the path of central orbit is, तो फोर्टी फाइव का ए नंबर ऑप्शन जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फोर्टी सिक्स देखिए कह रहा है कि the product of mass and acceleration is, तो फोर्टी सिक्स का सी नंबर ऑप्शन जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फोर्टी सेवन करा कि while describing the central orbit the following part of the acceleration is taken zero, ठीक, तो कौन सा पार्ट जीरो लेते हैं तो क्या हो जाएगा, जो बी नंबर ऑप्शन होगा वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। ओके, 48 करा कि moment of inertia of uniform rod जिसका लेंथ क्या है टू ए है, मास कैपिटल एम है, about an axis passing through middle point and perpendicular to the rod, तो इसका क्या हो जाएगा 48 का ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। 49 करा intrinsic equation of common catenary each, तो इसका 49 का बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। और जो 50 नंबर क्वेश्चन है करा कि particle describe a curve P square is equal to A R under a force F to the pole then, तो 50 नंबर क्वेश्चन का बी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ठीक, इस तरीके से हम लोग जो 50 क्वेश्चन थे उनके आंसर को देख लिए। आप कमेंट करके बताएं कि आपका कितना क्वेश्चन सही है। Okay, thank you for watching.